आपका पहला सवाल है, अंतरिक्ष में सूर्य कैसा दिखाई देता है? आपका ऑप्शन है ए काला, बी पीला, सी सफेद, डी हरा। आपका सही जवाब होगा सी सफेद। आपका दूसरा सवाल है, प्रसिद्ध कामाख्या देवी मंदिर कहाँ स्थित है? आपका ऑप्शन है A Assam, B Kerala, C Sikkim, D Mizoram. आपका सही जवाब होगा ए असम। आपका तीसरा सवाल है, मनुष्य के बाद सबसे समझदार जीव किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए बंदर, बी कुत्ता, सी तोता, डी डॉल्फिन। आपका सही जवाब होगा डी डॉल्फिन। आपका चौथा सवाल है, तिरंगे को रात में फहराने की अनुमति कब दी गई थी? आपका ऑप्शन है ए 2005 में, बी 2009 में, सी 2006 में, डी 2007 में। आपका सही जवाब होगा बी 2009 में। आपका पांचवा सवाल है, आगरा का लाल किला किसने बनवाया था? आपका ऑप्शन है ए अकबर ने, B Shahjahan, C Jahangir, D Noorjahan. आपका सही जवाब होगा ए अकबर ने। रोजाना ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है, सब्जियों की रानी किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए करेला, बी आलू, सी मिर्च, डी टमाटर। आपका सही जवाब होगा सी मिर्च। आपका सातवां सवाल है, सर्वाधिक कपास उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Maharashtra, B Gujarat, C Karnataka, D Manipur.
आपका सही जवाब होगा बी गुजरात। आपका आठवां सवाल है, दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए चीता, बी घोड़ा, सी हिरण, डी हाथी। आपका सही जवाब होगा ए चीता। आपका अगला सवाल है नौ, दुनिया का सबसे गरीब देश कौन सा है? डॉट। आपका ऑप्शन है A Zimbabwe, B Congo, C Haiti, D Sri Lanka. आपका सही जवाब होगा सी हैती। आपका दसवां सवाल है, कि समुद्र में भी मछली नहीं है? आपका ऑप्शन है ए प्रशांत महासागर, बी मृत सागर, सी अटलांटिक महासागर, डी हिंद महासागर। आपका सही जवाब होगा बी मृत सागर। रोजाना ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है ग्यारह, इंसान में कितने प्रकार के ब्लड ग्रुप होते हैं? आपका ऑप्शन है ए दो, बी तीन, सी चार, डी आठ। आपका सही जवाब होगा सी चार। आपका अगला सवाल है बारह, दुनिया में सबसे महंगा पेट्रोल किस देश में मिलता है? आपका ऑप्शन है A Japan, B Bharat, C Canada, D Iceland. देश। आपका सही जवाब होगा डी आइसलैंड देश। आपका अगला सवाल है तेरह, भारत के कौन से प्रधानमंत्री कभी विदेश नहीं गए? आपका ऑप्शन है A Narendra Modi, B Chaudhary Charan Singh, C Rahul Gandhi, D Manmohan Singh. आपका सही जवाब होगा बी चौधरी चरण सिंह। आपका अगला सवाल है चौदह, शतरंज खेल का आविष्कार किस देश में हुआ था? आपका ऑप्शन है ए इंडोनेशिया में, बी श्रीलंका में, सी ब्रिटेन में, डी भारत में।
आपका सही जवाब होगा डी भारत में। आपका अगला सवाल है पंद्रह, किस देश को रात का सूरज कहा जाता है? आपका ऑप्शन है A Congo, B Norway, C Africa, D Iceland. आपका सही जवाब होगा बी नॉर्वे। रोजाना ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑन कर लीजिए। आपका अगला सवाल है सोलह, कौन सा देश स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाता है? आपका ऑप्शन है A Bharat, B Nepal, C Bhutan, D Japan. आपका सही जवाब होगा बी नेपाल। आपका अगला सवाल है सत्रह, इंटरनेट का प्रयोग सबसे पहले कहाँ हुआ था? आपका ऑप्शन है ए चीन में, बी रूस में, सी भारत में, डी अमेरिका में। आपका सही जवाब होगा डी अमेरिका में। आपका अगला सवाल है अठारह, भूत सवार होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? आपका ऑप्शन है ए सनक सवार होना, बी काम के प्रति जागरूक होना, सी व्यर्थ का कार्य करना, डी उत्तरदायित्व उठाना। आपका सही जवाब होगा ए सनक सवार होना। आपका अगला सवाल है उन्नीस, किस पेड़ के नीचे सोने से इंसान मर जाता है? आपका ऑप्शन है ए आम, बी नीम, सी बरगद, डी पीपल। आपका सही जवाब होगा बी नीम। अब यह सवाल आपके लिए, आप सभी लोग इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आपका सवाल है, किस त्योहार पर हम दीपक जलाते हैं? आपका ऑप्शन है A Deepawali, B Holi, C Dussehra, D Makar Sankranti. आपका सही जवाब क्या होगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।